इस टिप्स से और ट्रिक्स से आपके पैसे भी बचेंगे और किसी के सामने जो है शर्मिंदगी महसूस नहीं होगी। और जो भी ये आइडिया मैं लेके आई हूँ वो सबके घर में अवेलेबल है, बस आइडिया लेने की ज़रूरत है।
Hi everyone, welcome back to my channel Pushpa Singh all in one channel. आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। लेकिन हाँ, अगर उससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑल पे क्लिक कर दीजिए, क्योंकि इस तरह के कंटेंट जो होते हैं मेरे चैनल पे आते रहते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं।
ये पहला टिप्स मैं थोड़ा सिंदूर के लेके आई हूँ और इसके बारे में मैं कुछ चीज़ें आपको बताऊंगी जिससे आप यही सोचेंगे कि सारी चीज़ें होने के बावजूद भी हमें शर्मिंदगी महसूस होती है और हमें ये आइडिया पहले क्यों नहीं पता था। तो सिंदूर लगाने के विषय में मैं यहाँ पे बात करूँगी, क्योंकि जब भी हम किसी शादी पार्टी में जाते हैं और सिंदूर लगाते हैं तो सिंदूर गिर जाता है। और क्योंकि जब हम शादी पार्टी में जाते हैं तो ऐसा होता है कि हम बाल धुलते हैं और उसमें जब सिंदूर लगाते हैं तो वो गिर जाते हैं। तो सिंदूर लगाने से पहले आप थोड़ा सा वैसलीन लगाइए और जहाँ पे भी सिंदूर लगानी हो इस तरह से आप सिंदूर लगा लीजिए। तो आप देखेंगे कि आपके सिंदूर जो है बिल्कुल भी झड़ेंगे नहीं और ये टिके रहेंगे, चाहे कितना भी दिन रहे। आप कितना भी बाल झाड़िए, कंघी करिए तो ये सिंदूर जो है वो नहीं गिरेगा। और वहीं पे मैं दूसरी दूसरा लगा के दिखा रही हूँ, अभी देखिएगा ये सिंदूर जो है झड़ जाएंगे और ज़रा सा भी हाथ लगाने से जो है ये मिट भी जाएगा। तो देखिए झड़ गए हैं, अब मैं हाथ लगा के दिखा रही हूँ, अभी आप देखिएगा ये कितनी अच्छी तरह से ये मिट जाता है। देखिए लुक एट दिस. तो वहाँ पे मैंने वैसलीन नहीं लगाया है, मैंने सिर्फ सूखा सिंदूर लगाया है और इसको मैं कितना भी रगड़ रही हूँ तो ये जैसा का तैसा बना हुआ है। तो जब भी कभी किसी शादी फंक्शन में जाइए तो इस तरह से ट्रिक्स को सिंदूर लगाने का जो है अपनाइए और शर्मिंदगी आपको बिल्कुल भी नहीं होगी। तो है ना कमाल का आइडिया, लाइक ज़रूर करिएगा और फिर बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। दूसरा टिप्स ये है कि जब भी हम अपने चार्जर को ख़राब हो जाता है या फिर गंदी हो जाती है तो नया लेने की सोचते हैं, तो आपको नया लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और घर पे ही आप उसको अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। क्योंकि कभी-कभी होता है जब हम बाहर जाते हैं, जैसे जॉब कर रहे हैं या कहीं अदर फंक्शन में गए, तो उसको अगर हम चार्जर निकालते हैं लगाने के लिए, ईयरफोन लगाते हैं, तो इतनी गंदगी होती है कि शर्मिंदगी महसूस होती है और तो आपको अब शर्मिंदगी महसूस होने की कोई ज़रूरत नहीं है और आपके पैसे भी अच्छे से बच जाएंगे, चार्जर लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरह से जो आपके घर में क्लीनर होगा, कॉलिन कॉलिन होगा, क्लीनर होगा और कोई भी सेंट वगैरह जो आपके घर में अवेलेबल हो, अगर कॉलिन नहीं है तो इस तरह से थो, थोड़ा सा जो है कॉटन पे लेना है, इस तरह से देख सकते हैं, और कॉटन पे लेना है और कॉटन की मदद से जो भी आपके ईयरफोन हैं, फ़ोन के तार हो, ये फ़ोन चार्जर के तार हो गए और जो भी हो गए, तो इससे बहुत ही अच्छी तरह से आप अपने ईयरफोन को, चार्जर को क्लीन कर सकते हैं। हालांकि मैंने अपना जो है ये ईयरफोन कुछ ही दिन पहले मैंने क्लीन किया है, तो उसको मैंने यहाँ पे नहीं दिखाया है, उसी से आइडिया मुझे ये आया। तो देखिए कितना अच्छी तरह से मैंने थोड़ा सा ही साफ़ किया है और कितनी अच्छी तरह से ये क्लीन हो गया है। तो इस तरह से सारे जो हैं आपके जो भी गंदगी है इस कॉटन में आ जाएगी। तो जितने भी चार्जर हैं, ईयरफोन हैं, आप उसको अच्छी तरह से क्लीन कर सकते हैं। क्योंकि जब हम यूज करते रहते हैं करते रहते हैं और हमारा ध्यान नहीं जा पाता है, तो कहीं भी अगर आपको फंक्शन में जाना हो या कहीं भी ऑफिस जाना हो, तो जाने से पहले बस मुश्किल से पाँच मिनट लगेंगे और इस तरह से आप अपनी क्लीनिंग कर सकते हैं। तो देखिए कितनी गंदगी जो है ये कॉटन में आ गई है, लुक एट this. और ये जो है अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। फिर उसी से ये जो लास्ट वाला पार्ट है उसको भी आप उसी तरह से अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। बहुत ही बेनिफिट होता है, एक बार अगर आप क्लीन करेंगे तो आपका महीनों ये चलेगा और आपके पैसे भी अच्छी तरह से बच जाएंगे। और देखिए इस तरह से मैंने इसको भी साफ़ किया है और जो मेरा चार्जर था इसको भी उसी से क्लीन कर दिया है। तो और वो जो पहले मैंने दिखाया वो मेरा पावर बैंक का था, तो उसे मैं अपना मोबाइल चार्ज करती हूँ। और तो इस तरह से देखिए मैंने दो कॉटन लिए हैं और दोनों कॉटन कितने गंदे हो गए हैं और कितनी अच्छी तरह से ये क्लीनिंग हो गई है। तो इस तरह से इस तरह से आप भी अपने घर में अपने चार्जर को, अपने किसी भी इस तरह के जो वायर होते हैं आप अच्छी तरह से क्लीन कर सकते हैं। कॉलिन नहीं है तो आप कोई भी ड्यू ले सकते हैं, कोई भी वो ले सकते हैं और अच्छे से आपका जो है ये क्लीन हो जाएगा। तो देखिए कितना साइन कर रहा है और कितनी अच्छी तरह से ये साफ़ हो गया है। तीसरा जो टिप्स है वो मैं थोड़ा सा आटे को लेकर के आ, मैं बताऊंगी, क्योंकि कभी-कभी होता है अगर हमको आउट ऑफ स्टेशन जाना पड़ता है या हम शहर से बाहर जाते हैं और हम आटा ज़्यादा पिसा दिए हैं तो हमारा आटा यूज नहीं होता है, और जब ज़्यादा दिन का आटा हो जाता है तो उसमें जो है कीड़े वगैरह लगने का डर रहता है। तो ऐसे में क्या करिए, जब भी आपको बाहर जाना हो या नहीं जाना हो, तभी आप जो है इस जो तेज़पत्ता देख रहे हैं घर में, सबके घर में होगा और इस तरह से चार पाँच के टुकड़े करके और इसको उंगली की सहायता से दबा देना है जहाँ तक ये चली जाए। और उसके बाद जो है इस तरह से चारों तरफ जो तेज़ के पत तेज़पत्ता है उसको लेना है और इस तरह से उंगली की सहायता से इसको प्रेस कर देना है और फिर उसके बाद जो है इस तरह से उसको मिला देना है। तो मिलाने से ये होगा जो उसका जो गंध है वो लॉक हो जाएगा और उसमें जो है वो उसी में वो अपनी प्रक्रिया करेगा और कीड़े वगैरह जो घुन वगैरह पड़ते हैं वो नहीं पड़ेंगे। क्योंकि जब हम ज़्यादा आटा पिसा लेते हैं तभी ये दिक्कत होती है, लेकिन जब थोड़ा रहता है तो वो तो ख़त्म ही हो जाता है। तो जो लोग ज़्यादा आटा पिसाते हैं उस उन उनके लिए ये टिप्स तो बहुत ही काम का है और ये टिप्स वो अपना सकते हैं। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा कौन सा अच्छा लगा। उसके बाद यहाँ पे मैं थोड़ा चश्मे को लेके अब आई हूँ टिप्स, क्योंकि जब हमारी एज थोड़ा ओवर होने लगती है या अब तो आजकल ऐसा हो गया है कि हर लोगों को जो है चश्मे की ज़रूरत पड़ती है। तो जब हम अखबार पढ़ते हैं, टीवी देखते हैं, तो ऐसे में हमारी जो चश्मे हैं वो हम कंटिन्यू लगाते ही रहते हैं और उसमें पसीना होता रहता है, फुंसी पसीना के नाते फुंसी हो गया, दाग दाग पड़ जाते हैं। तो इसका सबसे बढ़िया उपाय है इस तरह से कोई भी आप क्रीम अपने जो आपके घर में हो आप इस तरह से ले सकते हैं। ये ध्यान रखिएगा कि एंटीसेप्टिक क्रीम हो तो ज़्यादा बेटर काम करेगा ये। और ये मैंने ओले का लिया है और वो एंटीसेप्टिक क्रीम होती है। तो यहाँ पे जो है ये इस तरह से रब कर देना है। जहाँ पे हमारा जो नाक का एरिया जितना आता है उतना हम इसको लेना है। और उसके बाद से यहाँ पे कोई भी टेलकम पाउडर, मैंने ये हिमालय का बेबी पाउडर लिया है और तो उसको है जो थोड़ा सा ये इस तरह से उंगली की सहायता से ले करके और इस तरह से उस पर रब कर देना है। जितना पे, जहाँ पे हम, जहाँ जहाँ पे हमने क्रीम लगाई है, जो नाक का एरिया है वहाँ पे इस तरह से कर देना है। और उसके बाद आप देखिएगा कि जब भी हम चश्मा लगाएंगे तो पसीने नहीं होंगे और आसानी से जो है हमारा चश्मा जो है नाक जो हम लगाते हैं तो नाक से वो निकल जाता है, क्योंकि नाक पे ही वो टिका रहता है और कभी-कभी होता है कि वो टाइट हो जाता है और निकलता नहीं है। इस तरह से मैं थोड़ा सा लगा के दिखा रही हूँ। इस तरह से देखिए, इस तरह से होते हैं तो बहुत ही ईज़िली जो है ये निकल जाएंगे इस तरह से, क्योंकि जो पसीना तो होगा ही नहीं, क्योंकि जब ये प्रक्रिया हम कर लेंगे तो और उसके बाद जो है दाने वगैरह कुछ भी नहीं निकलेंगे। तो आशा करती हूँ कि ये चारों के चारों जो टिप्स हैं आपको पसंद आए होंगे। कौन सा टिप्स सबसे अच्छा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ इसे ज़रूर शेयर करिएगा। चलिए फिर अगले वीडियो में मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।